हाई दर राइस आज का प्राइड राइस है हेल्डी टैस्टि एए वह preyl neu ed siya टाल रहेए तो यो सबगाल करेंगे इसकी लिए ढूस की लिएildachte चाुए छावल पानी ड़ाल डाल था एक बॉइल ने के बाद एक चमश तेल डालेंगे और हमारा चावल डाल देंगे चावल को हमें 95% तक प니다. चावल जाना एक्तम नरम नहीं होना चाहिए कрийल ना चाहिए लिकिन वह नरं बिल्कुल भी गोड़िक ऐसे ही राइस को पकाणा है तो राइस मेरे इस तरह से हो गया, अभी मैंने एक बरतन लिया है, उसके पर एक छलनी रख दिया है और उसके उपर ये राइस डाल देंगे, तो इसमें से एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे निकलाएगा, वो पानी को बिल्कुल भी फेकना नहीं हो, बहुत हेल्दी होता है, ऐसे ही पी सकते हो, या करी में उगर डाल सकते हो, तो राइस को इस तरह से फैला के रखेंगे, ति वो जल्दी से ठंडा हो जाए, अभी मैंने सबजों में लिये है, गाजर, सिमला मिच, पत्ता को भी, हरी मिच, प्याज लिया है, उसके साथ ही लिया है हरा प्याज, सबसे जादा मैंने लिये है, एक कटोरी लिये है, मैंने इसमें पत्ता को भी सबसे जादा लिये, अभी कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, तेल गरम होते ही, उसमें डाल देनेंगे, कटा हुआ लसुन और हरी मिच, उसको अच्छी तरह से चला लेंगे, अभी ये पूरी रेसी भी फुल फ्लेम पे ही करनी है, तो क्या होती है, सबजी अपक जाती है, लेकिन उसका क्रंच नहीं जाते है, उसके बाद में डाल दिया है, मैंने प्यास, प्यास को भी अच्छी तरह से चला लेंगे, अभी गैस की पावर फुल है, इसकी लिए उसको कंटिनुसली चलाते रहन हैं, ग्यास सवते ही, हमारा प्यात सवते ही, तो केशरी कलरी का गाजर में ऑधने ही तो और को कड़क होता है, जलदी से बलता नहीं तो और बाकी सब जो इसके लिए डाला की गडुक होता है, तो थोड़ा से प्रंच आने में प्यास क्नारी में तुदकर दिए सबंट चे मुझे 1 साथ इसाथ बीकों से 5 लिए है और बंगतर याले से 15 अग्णावो औमके साथ sis इसार याल मुझे ऊटाशे सकते सूरा है चाइनीज फ्लेवर देने के लिए मैंने एक चमच डाल दिया है चिली सॉस आधा चमज डाल दिया है, सोय सॉस और एक चमज डाल दिया है, टमाटो सॉस विनीगर की जग मैंने जग रसा नीमबू डाल दिया है, यह तोटली आप अवोइड भी कर सकते हो, उसके बाद पका हुआ राइस डालना है, और अच्छी तरह से मिक्स कर लिए ना है, कि सारे फ्लेवर जो है ना, वो हमारे रइस के साथ कंबाइन हो जाए, तो देखो, इस तरह से हमे उसको मिक्स कर लिएना है, एक से दो मिनिट तक, और उसके बाद उसमें ग्याज बंद करके उसमें डाल देना है, मुझे हरा प्यास, और धनिया, घनिया है तो ढाल। नहीं बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू